आप सब कैसे हो आज क्लास टेंथ का पिरी बोर्ड एक्जामिनेशन 2023-24 मैथेमेटिक्स बेसिक पेपर को सॉल्व करेंगे जिसका कोड गिवन होचो 241 जो मेक्समाक्स 80 नमबर का टाइम डूरेशन का थिरी आवर्स है जिसका पाहला कोशन बचो गिवन है इसमें कोशन गिवन खंड ए में 20 प्रसन सभी प्रसन का एक एक नमबर का जिसका पाहला कोशन गिवन बचो एच्चीएफ 96104 का एच्चीएफ गिवन है तो बताना उस नमबर का क्या होगा LCM क्या होगा तो फर्मूला आपको ध्यान अखना बच्चो LCM गुने HCF एक्वल में दो संख्याओं का गुननफल फर्मूला आपको धान अखना है जिसमें LCM क्या करना बच्चो फाइंड करना HCF कोशन के अंदर गिवन है कितना एट है तो यहां युच करेंगे एट दो संख्या बच्चो गिवन है 96104 है पाहला संख्या 96 है दूसरा क्या 104 है यहां से क्या करेंगे LCM को क्या कर फाइंड करेंगे तो हो जागा 96 इंटू 104 डिवाइड़ वाई एट एट से कर जागा बारा नमबर पर यहां पर बचेगा जब बारा इंटू 104 है तो जब मल्टिप्लाइग करेंगे बच्चो 104 को 12 से मल्टिप्लाइग करेंगे तो रिजल्ट आगा 1248 जो की अप्चिन टू मैं बचो गीवेंघ बहुपद एक स्क्वार पलस बी-1 माइन अंशी के सुन्यकों का गुंना फल एबी सिक्राल वास्तिव 15 संक्या तो रिजल्ट ऑन रहता और सी अपॉन है जो कि अपसर नम्बर क्या है बी में गीवेन है तो सकेंट का जो टेंशर होजागा वह क्या बी नलवंत इसका इंसर करेक्ट होजागा बचो एक गीवेन एक दुघात समिकरन लगा गुंध का इंगिल्स में बोलते हैं डिसक्रिमिनेट नयजिसका फार्मूला अब को धानक नाचो डी एकवल में होता बीस्वार मैनस का फॉर एसी बी होता एकस का गुनांग जो माइनेस का 6 है कहोल स्कुर मैनेस फोर यह होता ये स्कुर का गुनांग एसे ओखोजिए ल predator six का स्क्राइब 36 35 में यह hon brings out listeningनी फॉर तो च्शतिस में से जब 24 इन सब्सक्र मैं वारा को कॉस्ण आई करेंगा 24 मैं सरके आजागा चाहिए फॉर पारेक्ष्या कैई एक सबीक्स नमझे में दो समिकरंत भी बाद तो द्याद एक पहले इस्टृंडर फोर में लेके आगे तो उसी तरीके से A2 हो जाएगा 6, B2 हो जाएगा बच्छो 9 और C2 हो जाएगा धाय धानक न न माइनेस का 15 यहाँ रेश्यो लेंगे तो रेश्यो में क्या हो जाएगा बच्छो 2 अपॉन 6 होगा 2 अपॉन 6 3 divided minus का 9 यहां पर बच्चो पलस में यहां पर कड़ जागा किया है 3 और यहां पर 3 तो यहां पर 1 आपान 3 और यहां पर minus में तो क्या है माइनेश 1 अपान 3 बच्चो तो पहला और दूसरा क्या है इसमें बराबर नहीं है तो इसका answer जागा बच्चो ए 1 अपान A2 not equal में B1 upon B2 A1 upon A2 और हो जागा not equal में B1 upon B2 इसका हो जागा बच्चो केवल A खलोगा जब A1 upon A2 not equal में B1 upon B2 होता है तिसका condition आपको धा रखना केवल A खलोगा तो फोर्थ का जो correct answer हो जागा हो जागा वह दी हो जागा इंग्लिस वाले student के लिए फर्स्ट का जो correct answer बच्चो वह सी है और सकेंड का जो correct answer का होँआ भी है और ठर्ड का जो correct answer बच्चो एहां जो की 24 है और फॉर्थ का जो answer बच्चो only one solution तो फॉर्थ का जो correct answer हो जागा वह दी हो जाएगा कंप यह कोई यह कौमठर को कॉमठर नहीं होता जब नंबर में कोई भी कॉमठर नहीं होता तो उसका सिंदे सागण O होता है जो कि अप्सोन नंबर क्या है ए में गिवेन तो फाइब का जो करेक्ट अंसर हो जागा और कोश्चन में शीक्स में बिंदू से 4-3 का दूरी पुछा हुआ तो मूल बिंदू का होता बच्चो 00 होता मूल बिंदू का होता 00 और एक पॉइंट गिवेन अर न हे फौर मने हो पर एक दो १ृ बार्थ में डृरी सूत्र अर बी तो दूरी assy में क्या फॉर्मूला हता बाच्च इसका पहला हे फॉर है इसका क्या पहला क्या जीरो का होल स्कवार भी दूसरा का माइनेस माइनेस घिरो-0 का होल सकवार ऑगा फॉर मााइनव से सी नाइन नाइन को एंट करें तो फैर बनाएं तो फाइव उनिट्स चैनल का तो लिए लिए सब्सक्राइब यो यह निसकत्य हो जागा और कोशन नमबर सब्सक्राइब टो फर नौ लिए्पलस नाइंटीन डिक इतना बचो 15 15 है 15 है प्लस 19 डी है निकालेंगे 12 में से 15 को माइनेस करेंगे तो माइनेस का 3 हो जागा जब इन दोनों को माइनेस करेंगे सेविन करेंगे दोन ओनों को जागा मेंज का 4 हौा जावजागा आफ अटने करेंस सेंगे एक इतना सेविए यहां एक तो माइनस करेंगे तो एंसर जागा 35 में से साथ को माइनस करेंगे तो 28 यहां डी के साथ 12 छार से कटिंग करेंगे सेवेन पर तीन से तो एंसर बचो सेवेन अपन तीरी जो की अप्सों नम्बर का एंच का जो लगा है और फीगर बचो गीवेन है इसमें लिखा आकिरती में एदी डी समांतर बीसी का और एडी इकल में वन पाइंट टू है यहां पे एडी कितना वन के था इसी जो गीवन पाइंगा देरी तो बताने आएसी का रिजल्ट क्या होगा तो यहां अप्लाई करेंगे बचो बीपीटिक अप्लाई करेंगे बचो एडी डिवाइड़ वाई ठीट सब्सक्राइच ईचकरेंगे 1.2 जबकिभी जो कोस्न अंदर गीवन वचो में वा और यहां से हो ज़ाका बच्चों बारस से चट्रिस कपा तीन नंबर पे क्रॉस मुटिप्लाइगे बच्च जो कोशन नहीं कि यहां पर क्या करेंगे मिसिंग करेंगे इसमें नहीं दिए तो यहीं लिखेंगे और इसी जू कोशन किना दूल लेकिन पूछा च्शों काऊ लिखेंगे सी में कि मैं इसी निकाल कितना किनी सब्सक्राइब करेंग दो चार और चयाब न थे ओ करेंच युद फ़ीन पमें तो नइन पर स्थॉसन में जब नमेरा स्थुडिनayer चटाइब विए घ्हार डि ह्यां का ढूर एट का जो करेंच है यह एक का जो एट का जो करेक्ट एन्सर का एर नाईन वारा है और अगर वाचो समझने में आ आपको किसी भी परकार का डाउट हो रहा है तो कमेंट बाक्स में ज़रू लिखें वीडियो चे लगए तो लाइक कमेंट और सब्सक्रैब करना चैनल question number 10 में बचो given है ABC समरूप है DEF के जिसमें A angle given 47 angle E given 83 तो angle C का result क्या करना बताना है तो यहां पर क्या बनाएंगे बचो दो तिर्भूज बना देते हैं छोटा छोटा एक का नाम है बचो ABC दूसरे का नाम है DEF angle A कितना given 47 या कितना 47 और E angle given बचो कितना 83 अगर angle E given क्या होगा बचो समरूप में बराबर होगा अगर एंगल E अगर 83 यह तो angle B भी क्या होगा 83 corresponding angle क्या होता हमेशा बराबर होता है और ध्यान अखना बचो किसी भी तिर्भूज में तीनों कौन का जोर कितना होता 180 होता है तो दोनों को क्या कर कर देंगे add कर देंगे 180 से क्या कर देंगे माइनस कर देंगे पर दोनों को आड़ करेंगे क्योंकि यहां अपलाई करेंगे बच्छों एंगल संपरपड़ तिर्भूज के तो थीनों को जोर के 180 करेंगे तो थीनों के आगा बच्छों एंगल बी और एंगल से कर लेंगे करनेंगे तो जब इन दोनों को आड़ करेंगे तो साथ इन दास चार बारा एक तेरा यहां एंगल सी हो जागा बच्चों एंगल सी का जब रिजल्ट निकालेंगे तो वन 80-130 तो एंस्टर जागा वच्विप्टी डिग्री तो कॉस्ट नमर टेन का जो करेक्ट एंस्ट जागा वब्लिप्लाइ गिरें तो एलेवन का जो करेक्ट एंसर हो जागा यह होजागा तोसे मिरीट की अधिकताव मसफष सरेक़ाय कितनी बार हो सकती कितनी हो अपर अपरमीत रूप से अनेक होगा कितना होगा अनेक होगा तो यह जो डा करेकप्टए π falsch हो सकतें है तो ख और मिक्त रूप से क्या होगा अनेक होगा कोशनला 13 में बच वे ईवन है 5 मीटर लंबी चडी 2 मीटर लंबी है उसी समय 12.5 मीटर उप्चे पेर की छाया की लंबाई क्या होगी बच्चो कोशन 5 ईवन बोले 5 मीटर की लंबी है यहाँ पर 5 मीटर मा लेते 5 मीटर लंबी है तो उस समय जो परचाई बनना कितना दो मीटर बनना कितना बने बंदी 104 को यहाँ पर dream चैट rec लोए और परचाई किसंगा हाई है करना हमें जो इअपने लोगोनीं कि उसका परचाई формar तीरभूज को क्या करेंगे सिम्लार करेंगे उसके बाद का रेशिव ले लेंगे एंसर आजागा छोटे वाले में जो भेस कितना दो है और बड़े वाले में कि निकालना तो एक समाल लेते हैं पिर छोटे वाले में सबस्क्राइब यहां पर आपलाई कि बच्चों सिम्लेट रियंगल का कंसेप्ट और कोशन नंबर 14 में बच्चों गीवेन आए तैने स्कॉआर 45 मैंने स्कॉआ 16 डेग्री का रिजल्ट बताना तो टैने फोटी फाइव करेंगे वन पर द यहां को जागा 4 इधर 4 आजा 9-1 तो 3Y आपन का तो जब इसको सॉल्भ करेंगे सॉल्भ करने का जो एंसर अर्थ 3 आपन 4 तो 14 का जो करेक्ट एंसर जागा वा क्या हो जागा इंसले सीह हो जाहँ है कि इंग्लिस वालोज के लिए टेन का जो करेक्ट एंसर भी है 50 डिग्री और 11 का जो करेक्ट एंसर हो एच है 1 बालाइफ 3 और फडी है और से जो करेक divert चरवाइं वह ग में आदि सब्सक्राइब करेंगे तो नबे नबे को आड़ करेंगे तो एक सब्सक्राइब करेंगे तो कितना जगा जो साट को एड़ करेंगे तो जो एंसर जागा दो जो जागा तो यहां जीरो में से सब्सक्राइब करेंगे तो एक सब्सक्राइब करेंगे तो सब्सक्राइब करेंगे तो यहां से पूछा हुआ तो वन में से कर देंगा माइनेस कर देंगे वन में सब्सक्राइब करेंगे वर्ग क्या तीस से चाली से चाली से जब भी धान एकना मोड निकालना रहाता तो हाइस्ट फ्रिक्वेंसी की देखते है कि सबसे बड़ी बरंबरता कौन साही तो आठ है आठ के सामने वाला ही क्या का लागा बहुलक वर्गा तीस से चाली जो की आप्सन नमर क्या ची में तो स्विवनाटी ना तो सब्सक्राइब एक बैलंड चैन तीन के से चाली से च्थरफल क्या करना गयाद करना गया तो वच पर्मूला था जिसको सौट मोलता सी है तू और पाई रह और पाई का मेरा रखना बाइस बटा साथ बटा साथ बटा साथ और एडिये जो कोशन न करदेका दो नंबर पर अब आपस में का करेंगे करेंगे तो दो को तीन से करेंगे। तो 12 बारत को क्या करना बाइश से मुल्ट्प्लाइगे। 12 हुआ 24 24 जागा 264 जोकी ऑप्सन में गीव है थो 18 जो 需要 जागा इंगलिस वाजब के लिए बच्छो नमबर 15 का जो गज़ों पर नाइंटीन और कारण रिलेटेट कोशन है कोशन में कज़ों दो कर्मागत कर्मागत का मतला धनात्मक पुर्णांकों का गुननफल हमेशा 2 से क्या था भी भाजित होता कोई भी आप लगतार नमबर ले सकते बच्चों जैसे तीन और चार ले लिए तीन चार को जब आपस में मल्टिप्लाइब करेंगे मल्टिप्लाइब करने का जो रिजल्ट है का हमेशा 2 से कर जागा तो इसमें बोला 196 का अभाज गुननखन में अभाज गुननखन डाशो का जोंगा कितना होगा it तो आ जब दो से करेंगा अजो तो 49 पर पिर पिर अचार बोला हो तो रहां बीड़ा गया तो जोडेंगे तो जोड़ेंगे तौ पलस दो ये क्यां जोड़ेंगे शारा हो वहां गया तो कोशन नमौर नाचीन का बच्शों जो घात घात को जो ने कितना राचार एह लेकिन एक दूसरे को एक सब्सक्राइब कर नहीं कर रहा तो नाइटीन का जो दोनों statement दो सही दिडिकन दूसरी को एक सबलेन तो रिजल्ट कितना आगा पांच आगा और इन दोनों को जब मल्टिप्लाइगा रहेंगे तो शीक्स आगा तो स्टेटमेंट का बच्व टू है और इसके कारण में बच्व बोला हुआ अलफा बीटा एक द्युघात बहुपद के सुन्यांख है तो बहुपद होगा एक स्ट्वार माइनस अलफा प्लस बीटा इन्टू एक सालफा इन्टू बीटा तो स्टेटमेंट बच्व टू है और एक दूसरे को क्या करा एक्स्प्लेन करा तो 20 का करेक्ट एंसर हो जागा कि जो भी बस्टू जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहा अपना एंसर तो कमेंट बॉक्स में अपना माक्स जरूर लिखे और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को न भूले कोई भी डाउट हो तो कमेंट सक्षन में बुले थैंक यू